MHD की सीरीज़ में पहला, पहली कहानी हम स्टार्ट कर रहे हैं जिसका नाम है ठाकुर का कुआँ, जिसे प्रेमचंद जी ने लिखा है। तो ठाकुर का कुआँ, इसमें क्वेश्चन इस प्रकार आ सकता है कि ठाकुर का कुआँ कहानी पर टिप्पणी लिखिए, या फिर ठाकुर का कुआँ कहानी में प्रेमचंद ने जो अस्पृश्यता की समस्या को गहराई से अभिव्यक्त किया है तथा उसके परिणाम स्वरूप अछूतों के दयनीय जीवन की झांकी पेश की है, इस कथन पर विचार कीजिए। या इसी से रिलेटेड अब मतलब आ सकता है कि जो अस्पृश्यता की समस्या है वो कैसे ठाकुर का कुआँ कहानी में प्रेमचंद जी ने दिखाया है, वो आपको बतानी है। तो पहले तो मैं आपको बता दूँ ठाकुर का कुआँ जिसे प्रेमचंद जी ने लिखा है, इसमें दो चीज़ आपको जाननी है। पहले तो अस्पृश्यता की समस्या, फिर सेकंड में हम जानेंगे गंगी का चरित्रांकन। तो गंगी क्या है, कौन है, ये सब आपको आगे चल के पता चलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रेमचंद जो कि हिंदी के प्रथम कथा लेखक हैं, जिन्होंने दलितों, अछूत कही जाने वाली जाति की समस्या पर गहराई से विचार कर उनके जीवन की त्रासदी को मार्मिक चित्रण किया है, है ना। उनकी एक उपन्यास है कर्मभूमि, और उनकी कहानियाँ हैं जैसे कि सदगति, दूध का दाम, कफन और ठाकुर का कुआँ। तो इन सभी में प्रेमचंद जी ने दलित समाज के उत्पीड़न को, शोषण को, अपमान को, तिरस्कार को, गरीबी को, ठीक है, ये सबको उन्होंने चित्रण किया है। तो ठाकुर का कुआँ खास करके जो अभी हम ये कहानी मैं बता रही हूँ, इसमें जाति प्रथा, ऊंच नीच के भेदभाव, छुआछूत के कारण जो अछूत कैसे नारकीय जीवन जी रहा है उसका चित्रण किया गया है। तो देखिए इस कहानी में एक परिवार है जिसमें दो सदस्य हैं। एक का नाम पति जो कि जोखू जिसका नाम है, और पत्नी जिसका नाम गंगी होता है। तो ये गंगी आपको ये कहानी की नायिका जैसा आप कह सकते हो, अछूतों के लिए गांव की बस्ती से दूर कुएं का पानी किसी जानवर की लाश गिरने से बदबूदार तथा अपेय बन जाता है। यानी कि जो जोखू और गंगी इनका परिवार पानी पीने के लिए जहाँ से लाता था, उस कुएं में किसी जानवर के मर जाने से पानी जो है गंदा हो गया, बदबूदार हो गया है, ठीक है। और जो जोखू जो है उसकी तबीयत हमेशा ख़राब रहती है, वो रोगी है, दुर्बल शरीर वाला है, तो जोखू से वो बदबूदार पानी पिया नहीं जाता। तो गंगी जो क्या करती है ना, वो कहती है कि गांव में जो ठाकुर के कुएं हैं वहाँ से पानी ले आती हूँ। तो गंगी की ऐसी सोच, ऐसी साहस और ऐसे प्रयास, ठीक है, और अंत में क्या होता है, इन्हीं सभी को लेकर ये कथानक का निर्माण होता है, ठीक है। जैसे कि आपको पता चला कि कहानी पानी की समस्या को लेकर है और इसमें अछूत जो पति पत्नी हैं जोखू और गंगी, इनको लेकर शुरू होती है।
जोखू और गंगी स्वच्छ पानी की समस्या से जूझ रहे हैं। जोखू ने लोटा मुंह में लगाया तो पानी में सख्त बदबू आई। जोखू बोला, ये कैसा पानी है, मारे बास के पिया नहीं जाता। लंबे समय से बीमार जोखू प्यास के मारे तड़प रहा था। गंगी प्रतिदिन शाम को पानी भर लिया करती थी। कुआं दूर था, बार बार जाना मुश्किल था। वो अन्य गरीब सवर्ण महिलाओं के कुएं से पानी नहीं भर सकती थी। ठीक है, तो इनको अछूत कहा जा रहा है और जो ठाकुर की वहाँ की महिलाएं हैं उन्हें सवर्ण कहा जा रहा है। तो अछूतों को सवर्णों के कुएं पर चढ़ने का अधिकार नहीं था। जब गंगी ठाकुर के कुएं से पानी लाने की बात कहती है तो जोखू उस पर बरजता है। बरज कर बोलता है, ठाकुर के कुएं पर कौन चढ़ने देगा, दूर से लोग डांट बताएंगे। साहू का कुआं घर के उस सिरे पर है, परंतु वहां भी कौन पानी भरने देगा, और कोई कुआं गांव में है ही नहीं। जोखू के इस बयान से वो साफ पता चलता है कि अछूतों की आर्थिक दशा ऐसी नहीं थी कि वे अपने लिए कुआं खुदवा सके। मजबूरन सवर्णों के आगे पानी के लिए गिड़गिड़ाने के सिवाय उनके पास कोई अन्य विकल्प नहीं है। तो जब जोखू ये बात बोलता है कि तुम ये क्या बोल रही हो, तुम वहाँ तुम्हें तो चढ़ने भी नहीं दिया जाएगा, गांव में कोई दूसरा कुआं है नहीं और तुम सवर्णों के कुएं से पानी लाने की बात कैसे बोल रही हो, इतना साहस कैसे तुम्हारे पास। गंगी बोलती है कि ये पानी कैसे पियोगे, ये तो बदबूदार पानी है, न जाने कौन से जानवर मरा है, कुएं में से साफ पानी मैं ले आती हूँ। जोखू बहुत आश्चर्य में पड़ गया, लेकिन दूसरा पानी कहाँ से आएगा। गंगी कहती है, दो दो कुएं हैं, एक लोटा पानी ना भरने देंगे। जोखू ने उस सामान्य यथार्थ की ओर संकेत किया जिस पर सबसे पहले प्रेमचंद की नज़र पड़ती थी। हाथ पांव तुड़वा आएगी और कुछ ना होगा, बैठ चुपके से। ठीक है, जोखू बोलता है कि ये क्या बोल रही हो, अपने हाथ पांव तुम्हारे टूट जाएंगे, चुपचाप बैठ जाओ। तो गंगी बोलती है, ऐसा क्यों होगा? तो जोखू बोलता है कि क्योंकि ब्राह्मण देवता आशीर्वाद देंगे, ठाकुर जो है लाठी मारेंगे और साहू जी एक के पांच करने में लगे रहेंगे। गरीबों का दर्द कौन समझता है। दर्द छोड़ो, यहाँ तो मर भी जाओ तो द्वार पर कोई झांकने तक नहीं आता, कंधा देना तो बड़ी बात है। तो प्रश्न उठता है कि सवर्ण जातियाँ अछूतों के प्रति इस हद तक असंवेदनशील क्यों हैं? उनके दुख में शामिल होने, उनकी गरीबी को हटाने या उनकी मृत्यु पर भी कोई क्यों नहीं साथ देता, साथ आता? प्रेमचंद ने जोखू और गंगी के द्वारा इन प्रश्नों को पहली बार रचना के माध्यम से उठाकर अछूत जीवन की वास्तविकता से परिचित कराया है।
पति द्वारा सावधान किए जाने और दंड दिए जाने की चेतावनी के बावजूद गंगी ठाकुर के कुएँ से पानी भरने चल पड़ती है। गंगी जानती है कि उसे किसी ने देख लिया तो उसका बचना मुश्किल है। एक घड़ा पानी की कीमत जान गंवाकर चुकानी पड़ सकती है। उस स्थिति की कोई सवर्ण स्त्री क्या कल्पना कर सकती है कि पानी जो कि जीवन की ज़रूरत है, उसके लिए अछूतों को इस कदर की बेबसी का सामना करना पड़ रहा होगा। गंगी अभी कुएँ के पास भी पहुँची थी तो पेड़ों की आड़ में छुपकर वो ठाकुर का आँगन खाली हो जाने का इंतज़ार करने लगी। गंगी जो है कुएँ के पास पहुँची ही थी, दूर से उसने देखा कि काफ़ी आँगन जो है यहाँ पे ठाकुर के आदमी हैं, तो वो छुप कर वहाँ पे पेड़ों की आड़ में छुप कर बैठ गई और इंतज़ार करने लगी कि कब आँगन खाली हो तो वो कुएँ से पानी लाए। कुछ देर बाद गंगी पेड़ की छाया से निकली और कुएँ के जगत के पास आई। बेफिक्री से बेफिक्रे चले गए थे, मतलब जो वहाँ पे थे वो लोग सब चले गए थे। फिर ये पेड़ों के पीछे से आई, ठीक है। ठाकुर भी दरवाज़ा बंद करके अंदर आँगन में सोने जा रहे थे। गंगी ने सुख की सांस ली। किसी तरह मैदान तो साफ हुआ। गंगी को इतनी सावधानी की ज़रूरत इसलिए पड़ रही थी क्योंकि अछूत स्त्री ठाकुर या किसी सवर्ण के कुएँ पर चढ़कर पानी भरने का साहस कर रही थी। किसी अछूत द्वारा नियम को तोड़ने पर हिंदू धर्म में इस अपराध के लिए बड़ी सख्त सजा का प्रावधान है। उसने रस्सी का फंदा घड़े में डाला, दाएँ बाएँ चौकन्नी दृष्टि से देखा, जैसे कोई सिपाही रात को शत्रु के लिए शत्रु के किले में सुराख कर रहा हो। अंत में देवताओं को याद करके उसने कलेजा मजबूत किया और घड़ा कुएँ में डाल दिया। गंगी ये जानते हुए भी कि पकड़ी जाने पर उसे उसकी इस धृष्टता के लिए माफ़ नहीं किया जाएगा, बल्कि जाति प्रथा की परंपरा को तोड़ने जैसा अपराध करने के कारण कठोर से कठोर दंड दिया जा सकता था, लेकिन जाति व्यवस्था के खिलाफ जाकर पानी लेने का साहस उसमें था। घड़े को पानी में डालकर उसने बहुत ही आहिस्ते से उसे ऊपर खींचा, जिससे कोई आवाज़ ना हो और ठाकुर या अन्य कोई घर का सदस्य जाग ना जाए। गंगी के इस संकल्प और मनोभाव को प्रेमचंद इन शब्दों में अभिव्यक्त करते हैं। घड़े ने पानी में गोता लगाया, बहुत ही आहिस्ता, जरा भी आवाज़ न हुई। गंगी ने दो चार हाथ जल्दी जल्दी मारे, घड़ा कुएँ के मुँह तक पहुँचा। गंगी द्वारा ली गई सावधानी, दिखाई गई तेजी और दृढ़ संकल्प का नतीजा कुछ नहीं निकला। ज्यों ही गंगी झुकी कि घड़े का पकड़कर जगत पर रखेगी, एकाएक ठाकुर का साहब का दरवाज़ा खुल गया। प्रेमचंद ने लिखा है, शेर का मुँह इससे अधिक भयानक नहीं होगा।
ठाकुर, कौन है कौन है कहकर हवेली से निकला। गंगी के हाथ से रस्सी छूट गई। रस्सी के साथ घड़ा भी धड़ाम से पानी में जा गिरा। गंगी जान बचाकर अपने घर की ओर दौड़ी और वहाँ जाकर उसने देखा कि उसका पति वही दुर्गंधपूर्ण दूषित पानी पी रहा था जिसे वो ना पीने का आदेश देकर गई थी। तो बस कहानी के अंत में स्पष्ट है कि दलितों की सामाजिक और आर्थिक स्थिति ऐसी है कि उन्हें सवर्णों के अत्याचार, शोषण, उत्पीड़न को सहने पड़ रहे हैं। इस सामाजिक व्यवस्था की सच्चाई को प्रेमचंद ने नाटकीय ढंग से प्रस्तुत किया है। उनका उद्देश्य यही है कि गंगी के शोषण की तीव्रता को पाठक वर्ग समझ सके। गंगी अस्पृश्य वर्ग की स्त्री है और उसका कुएँ को छूना भयंकर अपराध में शामिल है। गंगी अपमान बोध, असुरक्षितता, अनिश्चितता, जातिगत उत्पीड़न के शिकार है। उसके मानवीय अधिकारों का हनन हो रहा है क्योंकि वो अछूत है। तो बस यही था अस्पृश्यता को जिस तरह से प्रेमचंद जी ने इसमें दिखाया है। दूसरा क्वेश्चन ये है कि अपनी जाति की स्त्रियों की तरह मतलब गंगी का जो चरित्र है, खास करके एकदम से गंगी का चरित्र जो है, उसे अभी हम चरित्र अंकन करेंगे। तो आई थिंक आपको पहले वाले क्वेश्चन समझ में आ गया कि किस तरह अस्पृश्यता की कहानी को प्रेमचंद जी ने दिखाया है। तो अंत में ऐसा नहीं है कि उसने जो है पानी वो ले आती है झगड़ा करके या संघर्ष करके, नहीं। अभी के टाइम पे हम ऐसा कह सकते हैं कि दलितों और अछूतों को संघर्ष करना चाहिए, करते भी हैं और लोग साथ भी देते हैं। पर ये जो कहानी है ये प्रेमचंद जी के वक्त की है, आप समझ पा रहे होंगे। जैसे कि हिंदी साहित्य में प्रेमचंद जी का वक्त और राजनीतिक के टाइम पे गांधी जी का समय, ये आपस में सेम है। तो गांधी जी का जो समय था उस वक्त की ये कहानी है। तो तब इतनी ज़्यादा जो है अछूत उनके अंदर ये इतना साहस भी आना, ये कोई कम चीज़ नहीं है कि गंगी ने इतना साहस दिखाया कि वो पानी लाने वहाँ तक पहुँच गई थी, बस अंत में पर वो ला नहीं पाई। तो इतना भी साहस दिखाना कहीं ना कहीं बहुत बड़ी साहसिकता की बात है। पर जो आलोचक होते हैं वो समालोचना किए हैं इसमें यही कि गंगी को वहाँ से लौट नहीं आना चाहिए था, उसे संघर्ष करना चाहिए था। ठीक है, तो हम गंगी का चरित्र पे चलिए अच्छे से विश्लेषण करते हैं। ठाकुर का कुआँ कहानी का केंद्रीय पात्र जो है वो गंगी है।
लेखक उसी के माध्यम से छुआछूत के कारण दलित जाति के जीवन को की त्रासदी को उजागर करता है। उसी का सोच, साहसपूर्ण कृत्य कथा वस्तु को विकास कराता है। कहानी का करुण अंत भी उसके प्रयासों की असफलता के साथ होता है। गंगी हिंदू स्त्रियों की तरह पति प्रणेता सरल स्वभाव वाली नारी है। उसका पति जोखू दुर्बल तथा रोगी है, अतः वह उसकी जी जान से सेवा करती है। जब जोखू प्यास बुझाने के लिए बदबूदार दूषित पानी पीने लगता है तो वो उसे ऐसा करने से रोकती है। उसे डर है कि उस दूषित जल को पीकर उसकी बीमारी बढ़ जाएगी। वह पति को धीरज बंधाती है और वो किसी ना किसी प्रकार स्वच्छ जल लाकर उसकी प्यास बुझाएगी, ऐसा कहती है। पति को पता है कि ठाकुर के कुएँ से पानी लाना बड़ा दुष्कर कार्य है, जोखिम का काम है, क्योंकि अछूत स्त्री को पानी भरने की बात तो दूर रही, कुएँ पर चढ़ने तक को नहीं दिया जाएगा। पति की चेतावनी की परवाह ना कर और स्वयं भी यह जानकर कि ठाकुर के कुएँ से पानी भरना आसान नहीं है, मार पीट कर उसकी हड्डी पसली चूर चूर की जा सकती है, अपमानित किया जा सकता है, वो अपना विचार नहीं त्यागती और अपने निश्चय से नहीं हटती। रात के अंधेरे का फायदा उठाकर पानी लाने के लिए घड़ा और रस्सी लेकर चल पड़ती है। कुएँ के पास पहुंचकर देखती है कि ठाकुर की हवेली के सामने कुछ लोग एकत्र हैं, अतः वह पेड़ों की आड़ में छिप जाती है। निठल्ले गप मारते लोगों के तितर बितर होने पर वह कुएँ पर जाती है और धड़कते हृदय से कुएँ में घड़ा डालकर उसमें पानी भरने की आवाज़ सुनकर घड़ा ऊपर खींचने लगती है। तभी ठाकुर की हवेली का द्वार खुलता है और वह भयभीत होकर अपनी जान बचाने के लिए शिकारी से जान बचाने के लिए दौड़ती मृग की तरह अपने घर की ओर भागती है। वह जोखिम भरे काम को करने का निश्चय, उसे पूरा करने का प्रयास, उसके दृढ़ निश्चय, जाति व्यवस्था के विरुद्ध कार्य करने का साहस, मानसिक बल और पति प्रेम का परिचायक है। गंगी दलित लोगों की विषम परिस्थिति से अवगत है। उसे पता है कि पकड़ी जाने पर उसकी दुर्गति होगी, अतः वह अपना काम पूरी सतर्कता तथा सावधानी से करती है। पहले पेड़ों की आड़ में छिपती हुई कुएँ पर पहुंचकर घड़ा डालने से पहले चारों ओर चौकन्नी दृष्टि से देखती है, देवताओं का स्मरण भी करती है।
जब घड़ा पानी से भर जाता है तो बहुत ही आहिस्ता से उसे ऊपर खींचती है ताकि कोई आवाज़ न हो और ठाकुर की हवेली में कोई जाग न जाए। और अंत में जल्दी जल्दी घड़े को ऊपर खींचा। कोई बड़ा शह ज़ोर पहलवान भी इतनी तेज़ी से उसे खींच ना सकता था। इससे पता चलता है कि गंगी चतुर, सावधान और सतर्क रहने वाली स्त्री थी। जोखिम उठाने के साहस ही नहीं, उस जोखिम भरे काम को अंजाम देने की चतुराई भी उसमें थी। गंगी में नारी सुलभ विशेषता दलित जातियों की तिरस्कृत, अपमानित स्त्रियों की तरह मानसिक दुर्बलताएँ भी हैं, जो उसकी परिस्थितियों और सवर्ण समाज की अस्पृश्यता के प्रति मानसिकता तथा क्रूरता को देखकर स्वाभाविक है। गंगी के चरित्र की विशेषता यह है कि समाज दलित स्त्रियों की तरह वो जड़ नहीं है, उसकी चेतना लुप्त नहीं हुई है, उसमें स्थिति पर विचार करने, अन्याय को महसूस करने, उसके कारणों को पहचानने की क्षमता है। वह चुपचाप अन्याय, अनीति सहन नहीं कर पाती। उसके मन में लोभ, रोष, आक्रोश, विद्रोह के भाव जागते हैं। सवर्णों का अपनी जाति के प्रति दुर्व्यवहार देखकर वह सोचती है, हम लोग क्यों नीच हैं और ये लोग क्यों ऊंच हैं? क्यों ऊंच हैं ये लोग? इसलिए कि ये लोग गले में तागा डालते हैं। यहाँ तो जितने हैं एक से एक छंटे हैं। चोरी ये करें, जाल फरेब ये करें, झूठे मुकदमे ये करें। अभी इस ठाकुर ने तो उस दिन बेचारे गडरिये की एक भेड़ चुरा ली थी और बाद में मारकर खा गया। इन्हीं पंडित जी के घर में तो बारह मास जुआ होता है। यही साहू जी तो घी में तेल मिलाकर बेचते हैं। काम करा लेते हैं, मजदूरी देते नानी मरती है। किस बात में है हमसे ऊँचे? हाँ, मुँह में हमसे ऊँचे हैं। हम गली गली चिल्लाते नहीं कि हम ऊँचे हैं। कभी गाँव में आ जाती हूँ तो रस भरी आँखों से देखने लगते हैं, जैसे सबकी छाती पर सांप लौटने लगता है। प्रेमचंद इस पर टिप्पणी करते हुए लिखते हैं, गंगी का विद्रोही दिल रिवाजी पाबंदियों और मजबूरियों पर चोटें करने लगा। गंगी धार्मिक आडंबर पर भी प्रहार करती है। ये लोग गले में तागा डाल लेते हैं, यहाँ तो जितने हैं एक से एक छंटे हैं। चोरी ये करे, जाल फरेब ये करे, झूठी मुकदमे ये करे। गंगी के इस कथन में यह सत्य छिपा है कि कथाकथित ऊँची जाति वालों को नीचता के किसी भी काम को करने में शर्म नहीं महसूस होती।
कुछ आलोचकों ने प्रेमचंद पर आलोप, आरोप लगाया है कि उन्होंने गंगी के विद्रोह को केवल उसके शब्दों तक सीमित रखा है। उसका गुस्सा केवल शब्दों में अभिव्यक्त होता है। गंगी का कुएँ से भागना एक प्रकार से सवर्णों के सामने आत्मसमर्पण है। अंततः वह पलायन करती है। अस्पृश्यता का व्यवहार करने वाले हिंदुओं से संघर्ष करने के स्थान पर गंगी का पलायन करना समस्या का समाधान नहीं है। इस कुरीति का निर्मूलन करने के लिए गंगी को कड़ा संघर्ष करना चाहिए था, ऐसा प्रेमचंद के कुछ समालोचक कहते हैं, उन पर आरोप लगाते हैं। यह आरोप आज के युग में तो उचित मान पड़ता है, जबकि दलित जागरूक हो गए हैं, उनमें संघर्ष करने की चेतना जान पड़ी है और उनके द्वारा संघर्ष शुरू करने पर शुरू करने पर अनेक व्यक्ति, अनेक नेता, उनकी अनेक संस्थाएँ उनकी सहायता के लिए दौड़ पड़ती है। पर प्रेमचंद के युग की परिस्थितियाँ भिन्न थी, अतः उन्होंने जो कटु यथार्थ था उसी को चित्रण किया है। दलित बेबस थे, निरावलंब थे। कांग्रेस जैसी संस्था तथा गांधी जी जैसे हरिजन उद्धार का बीड़ा उठाने वाले तक क्रांति, विद्रोह, हिंसा में विश्वास न कर हृदय परिवर्तन के सिद्धांत में आस्था रखते थे। बाबा साहब आम्बेडकर के दलितों की स्थिति सुधारने के प्रयत्नों का उन्होंने विरोध किया था और बाबा साहेब आम्बेडकर जैसे महापुरुष को भी गांधी के सामने झुकना पड़ा था। पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर कर अछूतों के लिए पृथक निर्वाचन क्षेत्र की मांग को त्यागना पड़ा था। उस समय तक दलित संघर्ष चेतना गाँव और कस्बों से कस्बों में नहीं पहुँच पाई थी। ऐसी स्थिति में, ऐसे वातावरण में गंगी में इतना साहस और इतनी दृढ़ता कहाँ से आती है कि वह क्रूर दमकरी शत्रु से जाति प्रथा और अस्पृश्यता के समर्थकों के साथ डटकर संघर्ष करती। गंगी कुछ समय के लिए ही सही जाति व्यवस्था और शोषण के विरोध में खड़ी होती है, अन्याय, अनीति, ढोंग, आडंबर के प्रति विचार व्यक्त करती है। यह उसके चरित्र की शक्ति तथा उसने प्रगतिशील विचारों का परिचायक है। उससे तथा उसके पति जोखू के लिए चुपचाप अन्याय सहने, अस्पृश्यता की मार सहने और कष्ट भोगने की अतिरिक्त चारा और क्या ही था। तो बस इतना ही, इतने में आपका ये पूरा का।